जय हिंद साथियों, आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, जिस टॉपिक का नाम आपके सामने दिख रहा होगा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020। एक ऐसा टॉपिक है जहां सबके परीक्षा में सीधे-सीधे सवाल आते हैं। आप सभी लोग कॉपी कलम के साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति जिसे हम N E P, N E P, एक मिनट रुकिएगा, यहाँ पे एकदम साफ साफ हम लोग लिख दें, क्योंकि यहाँ से सवाल आपकी परीक्षा में आते हैं। NEP 2020, New Education Policy 2020, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, ये आपके परीक्षा के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, मतलब यहाँ से ये सिलेबस में भी एकदम साफ-साफ लिखा गया है और यहाँ से प्रश्न आपके परीक्षा में हर हाल में पूछे जाते हैं। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि आज हम लोग नई शिक्षा नीति को हर एक बिंदु, हर एक टॉपिक को एक एक करके क्रमवार रूप से पढ़ेंगे, ताकि आपका जो पाठ्यक्रम, आपका जो सिलेबस है, यहाँ से किसी प्रकार की कोई भी समस्या ना रह जाए। यहाँ पर हम देखेंगे कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति, National Education Policy, यहाँ पे क्या होगा, National Education Policy, तो यहाँ पर New Education Policy के रूप में हम इसे जानते हैं 2020, जो वर्ष 1968 और 1986 के बाद स्वतंत्र भारत की तीसरी शिक्षा नीति है। एक बात सवाल आपकी परीक्षा में आता है, अभी तक कुल कितनी शिक्षा नीति आ चुकी है? तो सबसे पहले 1968 में आई थी, उसके बाद 1986 में, उसके बाद स्वतंत्र भारत की यह तीसरी सबसे बेहतरीन शिक्षा नीतियों में से एक मानी जाती है नई शिक्षा नीति, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, न्यू National Education Policy या New Education Policy भी इसे कहा जाता है। आइए देखते हैं इसके बारे में क्या-क्या महत्वपूर्ण बिंदु है जहां से आपके परीक्षाओं में सवाल आ सकते हैं। जैसे केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में 29 जुलाई 2020 मोस्ट आईएमपी को ही मंत्रिमंडल की बैठक में नई शिक्षा नीति को मंजूरी दी। नई शिक्षा नीति को क्या मिली? मंजूरी मिली। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, माने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए नई शिक्षा नीति 2020 NEP 2020 की मंजूरी की घोषणा की। यह 21वीं सदी की पहली शिक्षा नीति, जैसा कि मैंने पहले बताया कि यह 21वीं सदी की यह पहली शिक्षा नीति है। यहाँ पर हम देखेंगे जो काफी महत्वपूर्ण है, इस नई शिक्षा नीति के निर्माण के लिए जून 2017 में पूर्व इसरो के प्रमुख डॉक्टर के कस्तूरी रंगन, ये पूछा जाता है इसके अध्यक्ष कौन थे, तो के कस्तूरी रंजन की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था और इस समिति ने मई 2019 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति का मसौदा भी प्रस्तुत किया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हर एक लाइन आपकी परीक्षा में पूछा जाता है। अब यहां से देखा जाएगा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 वर्ष 1968 और 1986 के बाद स्वतंत्र भारत की तीसरी शिक्षा नीति होगी।
भारत की पहली शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ उस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी थी और में आई थी। भारत की दूसरी शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में राजीव गांधी की सरकार में आई थी, जिसे उन्नीस सौ बानवे में पीवी नरसिम्हा राव ने संशोधित किया था। तो यह लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसकी स्क्रीनशॉट भी अपने पास रख लीजिएगा क्योंकि इसकी नोट्स भी आपको मिल जाएगी। क्लास समाप्त होने के बाद आप लोग इसे Telegram पर दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से प्राप्त कर सकते हैं, जहां पर सभी क्लासेज आपको निःशुल्क मिल जाएगी। सबसे बड़ी बात यह है कि मेरे, मेरी ये क्लास निःशुल्क आप सभी के लिए देश हित में, राष्ट्रहित में है। जब भी मुझे समय मिलता है मैं आपके लिए क्लासें लेकर आता रहता हूँ। New Education Policy 2020 के अंतर्गत एमएचआरडी का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय रखा गया। यहाँ पे न्यू एजुकेशन 2020 माने Nayi Education Policy 2020 के अंतर्गत एमएचआरडी का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय करने का मुख्य उद्देश्य शिक्षा और सीखने पर पुनः ध्यान आकर्षित करना था। ये सवाल पूछा जाता है कि New Education Policy माने NEP 2020 या National Education Policy 2020 के अंतर्गत एमएचआरडी का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय करने का मुख्य उद्देश्य ध्यान आकर्षित करना है। आइए इसके बारे में और आगे अच्छा से चर्चा करते हैं। नई शिक्षा नीति का विजन क्या था, इसका दृष्टिकोण क्या था, कितनी दूरदर्शिता इसमें छिपी हुई है। इसका उद्देश्य अच्छे इंसानों का विकास करना, जिसमें करुणा, सहानुभूति, साहस, लचीलापन, वैज्ञानिक चिंतन, रचनात्मक कल्पना शक्ति, नैतिक मूल्य हो, ऐसे लोगों को तैयार करना जो अपने संविधान द्वारा परिकल्पित समावेशी और बहुलतावादी समाज के निर्माण में बेहतर तरीके से योगदान करे। मतलब ये नई शिक्षा नीति बात को ध्यान रखती है। इसका उद्देश्य क्या है? इंसानों का विकास करना, जिसके अंतर्गत करुणा, सहानुभूति, साहस, लचीलापन, वैज्ञानिक चिंतन और रचनात्मक कल्पना शक्ति, नैतिक मूल्य, ऐसे लोगों को तैयार करना जो अपने संविधान द्वारा परिकल्पित समावेशी और बहुलतावादी समाज के निर्माण में बेहतर तरीके से योगदान करें। अब हम आप समझ रहे होंगे इसका विजन क्या था। नई शिक्षा नीति के पांच आधारभूत स्तंभ थे। उन पांचों आधारभूत स्तंभों को हम एक ही टॉपिक में पढ़ने का प्रयास करेंगे, जहां पर हम फाइव पिलर ऑफ NEP 2020 है। अब अगर यहाँ पे हम बात करेंगे, शायद आपको एकदम साफ नहीं दिख रहा होगा, तो वीडियो को एक बार आप जूम कर लीजिएगा, या फिर मैं इसको जूम करके भी दिखा दूंगा कि नई शिक्षा नीति के पांच मूलभूत जो स्तंभ थे, फंडामेंटल पिलर्स थे, उन पर आधारित है। पहला, जवाबदेही। क्या होगा? पहला जो होगा जवाबदेही होगी। सब तक पहुंच, माने जो शिक्षा है ना वो सब तक पहुंचना होगा और सबकी जवाबदेही तय होगी। और किफायत, किफायत का मतलब यहाँ पे ध्यान देना होगा कि जैसे शिक्षा किफायती का मतलब यहाँ पे होगा कि शिक्षा लोगों तक पहुंचेगी, सस्ती, सुलभ, और इस शिक्षा का जो उद्देश्य है वो कौशलात्मक भी होगी और बच्चे के पास, उन बच्चों को उनके गांव, उनके घर तक शिक्षा पहुंचाना ये सबसे महत्वपूर्ण होगा। इसकी किफायत होगी, इसमें गुणवत्ता का विशेष ख्याल रखा जाएगा। इसमें क्या होगा? गुणवत्ता माने सब तक पहुंच होगी, और उसमें गुणवत्ता का सबसे ज्यादा ख्याल रखा जाएगा। मतलब ऐसा नहीं कुछ भी आया कोई पढ़ा के चला गया, अब बच्चे विषय चुनेंगे, उसके स्पेशलिस्ट उसको पढ़ाएंगे, माने इसमें गुणवत्ता का सबसे ज्यादा ख्याल किया जाएगा। दूसरी भागीदारिता, माने सबकी भागीदारिता हो, स्त्री पुरुष महिला सबके, ऐसा नहीं पुरुष के लिए अलग, महिला के लिए अलग, बच्चों के लिए अलग, ऐसी कोई पॉलिसी नहीं होगी। इसमें सबकी भागीदारी होगी, अमीर गरीब, समाज के वंचित, माने सभी को, जो भारतीय संविधान ने जिसकी कल्पना की थी उसकी बात की जा रही है। शिक्षा मतलब अगर पूछा जाए कि यहाँ पे जो नई शिक्षा नीति, जो शिक्षा है वो सब तक पहुंचे, शिक्षा में सबकी भागीदारी हो, शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार आए, शिक्षा किफायती हो, सभी जन तक, गरीब अमीर निर्धन हर व्यक्ति तक पहुंचे, और सबकी जवाबदेही भी हो कि भैया काहे कुछ तक कोई वंचित क्यों रह गया, इसमें सबकी जवाबदेही भी तय हो। तो नई शिक्षा नीति की ये पांच पिलर्स हैं, ये पांच आधारभूत स्तंभ है जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भी हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ गया। जिसको नहीं समझ में आ रहा है मैं एक बार जूम कर दे रहा हूं, अब शायद आपको दिख रहा होगा इसके पांचों स्तंभ। अब नई शिक्षा नीति के लक्ष्य क्या है, एम क्या है, जैसे आप पढ़ रहे हैं आपका लक्ष्य क्या है, आपका लक्ष्य सिलेक्शन लेना है, आपका लक्ष्य सरकारी नौकरी करना है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आपका जो एम है, जो आपका दृष्टिकोण है, वो भी पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए। तो यहाँ पर नई शिक्षा नीति के लक्ष्य की बात करें तो शिक्षा पर सरकारी खर्च चार दशमलव चार तीन फीसदी से बढ़ाकर जीडीपी का छह फीसदी करने का लक्ष्य रखा गया। माने लगभग जो साढ़े चार प्रतिशत था जीडीपी का, अब उसे जीडीपी का छह प्रतिशत करने का लक्ष्य रखा गया है। क्योंकि जिस देश में शिक्षा बेहतर होगी, उस देश का डेवलपमेंट भी उतना बेहतर तरीके से होगा, उसकी हॉस्पिटलिटी उतनी अच्छी होगी। इसलिए इस बात का सबसे ज्यादा विशेष ख्याल नई शिक्षा नीति में रखा गया है। NEP 2020 द्वारा 2 करोड़ स्कूली बच्चों को खुले स्कूली शिक्षा, ध्यान दीजिएगा, प्रणाली के माध्यम से मुख्य धारा में वापस लाना है। खुले का मतलब यहाँ पे ओपन स्कूल की बात की जा रही है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो कई ऐसे कारणों से शिक्षा से दूर हो जाते हैं, उन्हें फिर से 2 करोड़ स्कूली बच्चों को खुली स्कूली शिक्षा के प्रणाली के मुख्य धारा से वापस लाना, मुख्य धारा में वापस जोड़ने का प्रयास इसका सबसे प्रमुख लक्ष्य है। 2025 तक स्कूल और उच्च शिक्षा प्रणाली द्वारा कम से कम 50% शिक्षार्थियों को व्यावसायिक शिक्षा में शामिल करना। माने 2025 तक स्कूल और उच्च शिक्षा प्रणाली द्वारा कम से कम 50% विद्यार्थियों को व्यावसायिक शिक्षा में शामिल करना। व्यावसायिक शिक्षा का मतलब क्या है? जिसकी शिक्षा के बाद कौशल लेने के बाद वो काम कर सके, काम पा सके और अपने का जीविकोपार्जन, अपने परिवार का भी जीविकोपार्जन अच्छी तरह से कर सके, यह इसका सबसे प्रमुख है। अगर हम बात करें NEP 2020 के तहत, NEP 2020 के तहत वर्ष 2030 तक सकल नामांकन अनुपात, सकल नामांकन अनुपात जिसे हम ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो जीईआर को 100% लाने का लक्ष्य भी रखा गया। ये इनके प्रमुख आधारभूत लक्ष्य हैं।
2030 तक हर जिले में या उसके आसपास कम से कम एक बड़ी बहुविषयक संस्था होगी, एक बहुत मतलब कई विषयों को पढ़ाने वाली एक ऐसी संस्था होगी जहां पे बच्चा जाकर अपने मन मुताबिक विषय को पढ़ सकता है। यह इसकी सबसे प्रमुख लक्ष्यों में से एक है। कब तक? 2030 तक। ठीक है, अब आगे हम बात करते हैं स्कूली शिक्षा पे, जो स्कूल एजुकेशन पे ये क्या बात करती है जो आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है और यहां से सवाल आपके परीक्षाओं में झोला भर भर के आते हैं। यह नीति वर्तमान की 10+2 वाली स्कूल व्यवस्था को 3 से 18 वर्ष के लिए सभी बच्चों के लिए पाठ्यचर्या और शिक्षण शास्त्रीय आधार पर इसे कैसे 5+3+3+4 की नई व्यवस्था करती है, ये चारों स्टेज के हम ध्यान से पढ़ेंगे, इन चारों स्टेज को ध्यान से पढ़ेंगे तब जाकर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। माने 10+2 वाली स्कूल व्यवस्था को 3 से 18 वर्ष के सभी बच्चों के लिए पाठ्यचर्या और शिक्षण शास्त्र पर शास्त्रीय आधार पर रखा गया। 5 प्री प्राइमरी शुरू कर रहा है, 5 + 3 + 3 माने 5 3 8 3 11 और 4 15, इसको लेकर चला जा रहा है। यहां पर अगर देखा जाए तो एकदम ध्यान से देखेंगे तब आपके कॉन्सेप्ट पूरे क्लियर होंगे। पिछला अकादमिक ढांचा 2 वर्ष जो 16 से 18 वर्ष, 10 वर्ष 6 से 16 वर्ष, यहाँ पे ध्यान देखिए पिछला नई अकादमिक ढांचा क्या है, सेकेंडरी स्टेज जो चौथे में रखा गया है, फिर तीसरा, दूसरा, देख रहे हैं ना। अब इनको भी एक एक करके आपसे पढ़ेंगे। अब देखिए फंडामेंटल स्टेज जो 5 होगा, ये 2 वर्ष, कक्षा 1 और 2, कक्षा 1 और 2, उम्र 6 से 8 वर्ष। यहाँ पे देखिए एक स्टेज दिया गया है, इन सभी स्टेजों को हम लोग देखेंगे। यहाँ पे जो क्रम है ये थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है, एक बार पूरा समझ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए इसमें 4, 3, 3 और 2, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या क्या जो चरण है, 5 3 3 4, ये नई ढांचा क्या है। देखिए पिछला अकादमिक वर्ष क्या था, 2 वर्ष 16 से 18 था, फिर 10 वर्ष उम्र 6 से 16 था। मतलब यहाँ पे क्या था, पहले हम लोग 10 + 2 और फिर यहाँ पे किसके उदाहरण लेके चलते थे, यहाँ पे प्लस 3, ये 10 + 2 था, फिर प्लस 3, ये अवधारणा हमारे यहाँ चलती थी। 2 वर्ष माने 16 से 18 जो था ये 2 वर्ष हो गया, और 6 से 16 वर्ष, देखिए 6 से 16 वर्ष में कैसे हो गया, ध्यान दीजिएगा, 6 से 14 वर्ष तक जो था, 6 से 14 वर्ष तक जो था वो किससे था, वो 6 से 8 तक, फिर क्या हो गया 16 से 18 वर्ष जो था वो 8 से 10 वर्ष, ये दोनों ईयर हो गए, ये दोनों क्लास हो गए, सॉरी यहाँ पे ये क्लास हो गया ना, यहाँ पे हमारा क्लास होगा, ये क्लास हो गया और ये हमारा ईयर्स हो गए, ये दोनों ईयर हो गए। अब इसको क्या कर दिया गया, पहले ये था, अब ये 2 वर्ष क्या था, ये 10 + 2 की बात कर रहा है, ये टेन प्लस टू की बात कर रहा है, सोलह से अट्ठारह, ये पहली व्यवस्था थी। उसके नीचे यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे क्या थी, जो छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों की बात करती। अब उसी व्यवस्था को यहाँ पे पलट दिया गया। अब यहाँ पर हम देखेंगे सबसे पहले क्या है, ध्यान देखिए, फंडामेंटल स्टेज माने गतिविधि आधारित शिक्षण पर विशेष बल, activity based learning, special syllabus होगा बच्चों के लिए। हर जिले में एक बाल भवन होगा, हर जिले में क्या होगा, एक बाल भवन होगा, बाल वाटिका होगी जहां से बच्चों को सिखाया जाएगा। यहां पर हम देखेंगे तीन वर्ष आंगनबाड़ी में प्री स्कूल बाल वाटिका तीन से छह वर्ष तक, उसके बाद दो वर्ष, मतलब यहां पे देख रहे हैं तीन प्लस दो माने ये हो गया पांच, ऊपर आपको पांच दिख रहा है, यहां पे देखिए पांच आपको दिखाई दिया। हम इसी पांच की यहां पे बात कर रहे हैं, इसी पांच की हम लोग यहां पे बात कर रहे हैं। अब यहां पे हम लोगों ने क्या देखा कि इसमें दो तरह के, तीन वर्ष जो है आंगनबाड़ी में प्री स्कूल बाल वाटिका तीन से छह तक, माने बच्चों को अक्षर का ज्ञान कराना, खेल विधि से, गतिविधि विधि से बच्चों को सिखाना, उनको पता भी नहीं चल रहा है उनको कब पढ़ाया गया और बच्चे सीख ले रहे हैं। इसमें देखिए दो वर्ष कक्षा एक और दो, छह से आठ वर्ष, मतलब ये हो गया कि इसमें जो फंडामेंटल स्टेज है वो पांच ईयर का है। कितने ईयर का, पांच ईयर का। ऊपर आप देख लीजिएगा ये पांच ईयर का फंडामेंटल स्टेज हो गया। आपको समझ में आ गया ये कितने साल का है, पांच ईयर का। यहाँ पे क्या हो गया, पांच ईयर, आप समझ में आपको आ गया होगा। दो वर्ष एक दो, मतलब ये ध्यान से देखिएगा, अगर उम्र की बात की जाए तो तीन से लेकर आठ वर्ष की बात कर रहा है। अगर उम्र की बात की जाए तीन से आठ वर्ष, ये उम्र की बात हो रही है, तीन से आठ वर्ष स्टेज पांच है, जहां पे हम आंगनबाड़ी, प्री स्कूल, बाल वाटिका कक्षा एक और दो, पांच स्टेज हो गए। कौन कौन, आंगनबाड़ी, प्री स्कूल, बाल वाटिका, तीन, फिर एक और दो, ये फंडामेंटल स्टेज हो गए जहां पे स्पेशल सिलेबस होगा, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग होगी, गतिविधि आधारित शिक्षण होगा, इस पर विशेष बल दिया जाएगा। अब दूसरा है प्रिपरेटरी स्टेज। प्रिपरेटरी स्टेज की बात करें, इसमें कक्षा पांच तक के बच्चों को अपनी मातृभाषा, क्षेत्रीय भाषा, स्थानीय भाषा में पढ़ाया जाएगा। जैसे हम सब भाई कि भैया अब जौनपुर कहें तो जौनपुर वाली भाषा में पढ़ेगा, का पढ़ेगा का ना पढ़ेगा, तो ये अर्जुन उम्र बाटे ये कितना कक्षा पांच तक बा, एक दो तक हम लोग देख लिए रहे, तो जब एक दो तक हम फंडामेंटल स्टेज देखे, अब हमारी जो होगी वो तीन स्टेज होगी, कक्षा तीन चार पांच, मतलब तीन वर्ष। कक्षा क्या होगी, तीन से पांच, माने तीन चार पांच, एक कक्षा हो गई। उम्र की बात करें आठ से ग्यारह वर्ष, इसके ठीक ऊपर आएगी, तो इसकी जो उम्र होगी वह कितनी होगी, आठ से ग्यारह वर्ष। ये होगी प्रिपेरेटरी स्टेज की बात की जा रही है। इसमें बच्चे क्या करेंगे, अपनी मातृभाषा में, अपनी क्षेत्रीय भाषा में, अपनी स्थानीय भाषा में शिक्षा ग्रहण करेंगे। ठीक है, अब कितना हो गया उम्र, ग्यारह वर्ष तक पहुंच गए। अब आते हैं मिडिल स्टेज की तरफ, ये भी तीन वर्ष का होगा। इस तीन वर्ष में क्या होगा, अब बच्चा पांच तक पढ़ लिया, अब छह सात आठ की बात कर रहा है, जिसे हम जूनियर इसे जूनियर सेक्शन हम कहते थे, जिसे माध्यमिक कहा करते थे, अब वह प्रिपेरेटरी स्टेज के बाद मिडिल स्टेज की तरफ बढ़ा। इसमें कक्षा 6 से बच्चों को प्रोफेशनल और स्किल की शिक्षा दी जाएगी, साथ ही स्थानीय स्तर पर इंटर्नशिप भी कराई जाएगी। स्थानीय स्तर जैसे कहीं पे हो सकता है किसी जगह पार्ले की कंपनी लगी हो, किसी जगह जाएंगे तो कोयला निर्माण हो रहा हो, किसी जगह जाएंगे तो बड़े का काम होता हो, मतलब अलग अलग जगह जहां पे स्पेशलिस्टी होगी बच्चों को वहां भी ले जाकर दिखाएंगे, इंटर्नशिप कराएंगे, उससे शिक्षा देने का प्रयास करेंगे। यहां पर छह से कक्षा 6 से 8 तक है, यहाँ पे देखिए कक्षा 6 से 8 है। उम्र की बात कर, उम्र तो 11 से 14 साल हो गया। तो वही जो 6 से 14 साल की बात कर रहे थे ना, 6 से 14 साल तक पहले क्या था कि निःशुल्क शिक्षा का अधिकार की बात करता था, तो मिडिल स्टेज तक हो गया वही। और यहाँ पे जो 6 से 14 वर्ष तक है, अब वही उम्र जो है वो 3 से 14 वर्ष तक हो गई। तो यहाँ पर ये 3 साल का, 3 3 6 5 11 साल हो गया, ठीक है। और 14 आ गया ना, 3 में 11 जोड़ेंगे 14 हो गया। अब आगे अगर बात करें तो सेकेंडरी स्टेज की बात करता है, ये 4 वर्ष कक्षा 9 से 12 तक हो। उम्र की सीमा की बात करें तो 14 से 18 वर्ष तक, मतलब यहां तक अब बच्चा क्या होगा, सेकेंडरी स्टेज की तरफ बढ़ गया। अब यहां पे बच्चा 12th पास करेगा, माने इसमें छात्रों को विषय चुनने की आजादी रहेगी, वो अपने हिसाब से विषय चुन कर सकता है। भूगोल के साथ वो विज्ञान पढ़ सकता है, विज्ञान के साथ वो इतिहास पढ़ सकता है, गणित के साथ वो कॉमर्स ले सकता है। माने बच्चों को विषय चुनने की पूरी पूरी छूट होगी स्टेज 4 में। तो ये 4 वर्ष का होगा कक्षा 9 से 12 तक, ठीक है। 9 10 मतलब 9 10 11 12, उम्र हो गई 14 से 18 वर्ष। तो यहां पर इस ढांचा को याद रखिएगा, ये नया अकादमिक ढांचा है। ये जो नया अकादमिक ढांचा का मतलब क्या है, यही है आपका NEP, यही आपका NEP 2020, यही आपका क्या NEP 2020 है। इसे स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा, इसे शेयर करिएगा वीडियो को अपने सभी मित्रों को, और लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए और आज ही शेयर करिए, ये काफी महत्वपूर्ण है। और अगर Facebook पे देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलिएगा। इसके कुछ प्रमुख बिंदु थे, आइए उस पर भी हम लोग फोकस करते हैं। त्रिभाषा फार्मूले में Hindi, अंग्रेजी एक क्षेत्रीय भाषा होगी। जो त्रिभाषा फार्मूला है ये एनसीएफ 2005 का भी है, अगर इसकी बात करें तो आपको एनसीएफ 2005 में भी मिल जाएगा त्रिभाषा फार्मूला, और ये Nai Siksha Niti में भी आपको मिलेगी। उसके बाद छठी कक्षा से रोजगार परक शिक्षा, अब यहाँ पे जो छठी कक्षा थी उसके बाद से ही हमें रोजगार परक शिक्षा भी मिलेगा। मतलब इसके अंतर्गत छठवीं कक्षा से ही व्यवसायिक शिक्षा और कौशल शिक्षा पर जोर दिया जाएगा। अब सिर्फ 12वीं कक्षा में बोर्ड परीक्षा देनी होगी। जो बोर्ड परीक्षा होगी अब केवल 12वीं कक्षा में होगी, जिसमें 9वीं से 12वीं तक सेमेस्टर की परीक्षाएं होंगी। सेकेंडरी लेवल पर रूसी, जर्मन, स्पेनिश आदि विदेशी भाषाओं को भी चुनने का मौका होगा बच्चों को। एकदम इंपॉर्टेंट लाइन है, परीक्षा में यही सवाल आपके आएंगे। इस नोट्स को आपने पढ़ लिया तो Nai Siksha Niti से एक भी सवाल आपका गलत नहीं होगा। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 को कक्षा 12 तक या 18 वर्ष के आयु तक लागू किया जाएगा। माने जो आरटी था, आरटी 2009, अब उसे जो पहले 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए था, अब वह 3 से 18 वर्ष तक के बच्चों के लिए लागू किया जाएगा। तो इसको उम्मीद करते हैं आपको एकदम समझ में आ गया होगा।
जब नहीं समझ में आओगा तो पूछ सकते हैं, हम आपके सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करने का प्रयास करेंगे। अब यहाँ पे 12वीं कक्षा तक टेट को लागू किया जाएगा तथा शिक्षक नियुक्ति, डेमो स्किल टेस्ट और इंटरव्यू भी शामिल होंगे। आपने देखा होगा कि अब जो 12वीं कक्षा तक टेट को लागू किया जाएगा, टीचिंग एबिलिटी टेस्ट जो है, शिक्षक पात्रता परीक्षा भी होगी और शिक्षकों की नियुक्ति डेमो स्किल टेस्ट से होगा कि भैया अच्छा पढ़ा पाते कि नहीं, जैसे हम पढ़ा रहे हैं वैसे आपको भी पढ़ाना होगा, आपकी भी डेमो स्किल टेस्ट होगा और उसके बाद इंटरव्यू भी शामिल होगा। आपने देखा ये KVS की परीक्षा में इसका पहला डेमो वर्जन देखने को मिला। पहले आप टेट परीक्षा पास करेंगे, KVS की परीक्षा पास करेंगे, डेमो स्किल टेस्ट देंगे, फिर इंटरव्यू के माध्यम से आपका अंतिम रूप से चयन होगा। शिक्षकों को गैर शैक्षिक कार्य से हटाया जाएगा, सिर्फ चुनाव ड्यूटी ही करनी है, बाकी ड्यूटी से उन्हें फुर्सत मिलने वाली है नई शिक्षा नीति के अनुसार। अब प्रत्येक 5 वर्ष में स्कूली शिक्षा गुणवत्ता की समीक्षा, माने 5-5 वर्षों के बाद जो स्कूल शिक्षा की गुणवत्ता है उस पर भी समीक्षा की जाएगी। इस बात को एकदम विशेष ध्यान दीजिएगा सभी लोग। 2030 तक, 2030 तक अध्यापन के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता 4 वर्षीय, जो बीएड है, डीएलएड है, बीटीसी है, तो यहाँ पे 2030 तक अध्यापन के लिए न्यूनतम डिग्री की योग्यता है 4 साल कर दिया जाएगा, जो इंटर के बाद आप सीधे करके ग्रेजुएशन के बराबर आप प्राप्त कर सकते हैं। योगात्मक आकलन के बजाय नियमित रचनात्मक आकलन पर बल 3 स्तर पर, पहला छात्र स्वयं मूल्यांकन करेगा, दूसरा सहपाठी उसका, तीसरा शिक्षक करेगा। तो जो अब योग्यता आकलन के लिए अब नियमित और रचनात्मक आकलन पर बल दिया जाएगा, जिसके 3 स्तर होंगे। पहला छात्र बच्चा स्वयं, दूसरा उसके मित्र सहपाठी, तीसरा शिक्षक। तो यह बात याद रखिएगा आप सभी लोग। एक नया राष्ट्रीय आकलन केंद्र परख यानी performance assessment review and analysis of holistic development की स्थापना की जाएगी, जो बोर्ड परीक्षाओं के लिए मानक निर्धारण निकाय का काम करेंगी। यह भी इंपॉर्टेंट है, इसका फुल फॉर्म भी आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है। मैंने कहा E-Learning With Durgesh के नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इस नोट्स को पूरा पढ़ लीजिएगा। यह नोट्स आपको E-Learning With Durgesh के ऐप पर भी मिलेगा, जहां से आप इसे डाउनलोड करके प्राप्त कर सकते हैं। आगे बात करते हैं उच्च शिक्षा की बात करते हैं। तो यहां पर ध्यान से देखिए, तो उच्च शिक्षा के बारे में मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम, माने स्नातक की डिग्री 3-4 वर्ष की, यानी पहले साल सर्टिफिकेट, दूसरे साल पर डिप्लोमा, तीसरे साल पर डिग्री हायर एजुकेशन हेतु, माने 4 साल की डिग्री करने पर मास्टर डिग्री 1 साल कर सकेंगे, मास्टर के बाद सीधे पीएचडी कर सकेंगे, एमफिल कोर्स खत्म। तो मतलब यहाँ पर क्या था ना, जैसे कभी कोई बीच में ग्रेजुएशन के बाद 1 साल 2 साल बाद अगर गैप हो जा रहा था, छोड़ दे रहे थे, तो उनकी डिग्री बेकार हो जाती थी। लेकिन नई शिक्षा नीति के साथ पहले साल सर्टिफिकेट, दूसरे साल डिप्लोमा, तीसरे साल में उनको डिग्री मिल जाएगी। और हायर एजुकेशन के लिए 4 साल की डिग्री पूरी करेंगे, माने 1 साल और पढ़ लेंगे तो आपको मास्टर डिग्री मिल जाएगी, और फिर सीधा पीएचडी कर लेंगे। अब एमफिल का झंझट खत्म।
यूजीसी, एनसीटी और एआईसीटी बनेगी एक रेगुलेटरी बॉडी जो होगी। ये ऑनलाइन एजुकेशन पर जोर, सभी यूनिवर्सिटी के लिए समान नियम होंगे, माने ऑनलाइन पढ़ाने पर बल दिया जाएगा, जैसे हम लोग इस समय ऑनलाइन पढ़ रहे हैं। तो इस प्रकार जो एक नई शिक्षा नीति थी, इसके आधार पर आगामी शिक्षक भर्तियां भी होनी है, आपकी परीक्षा इसी आधार पर होनी है। और ये सवाल नई शिक्षा नीति की परीक्षाओं में खूब झोला भर भर के पूछे जा रहे हैं और इंटरव्यू में भी नई शिक्षा नीति से खूब सारे सवाल पूछे जा रहे हैं। तो आप लोग अगर यहाँ तक पूरा समझ लिए हैं तो आप कमेंट करके बताएं कि NEP 2020 अगर आपको समझ में आ गया हो तो कमेंट करिएगा, और नहीं समझ में आया होगा तो बताइए, हम दोबारा पढ़ाएंगे, तिबारा पढ़ाएंगे। और अगर इसकी नोट्स आपको प्राप्त करनी है तो Telegram पर जाइएगा, दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh पर जुड़िएगा, बिना स्पेस के आपको सभी क्लास की लिंक नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मुझे जब भी समय मिलेगा मैं आप सभी के लिए निःशुल्क क्लासें लेकर आता रहूंगा, आप सभी के लिए देश हित में राष्ट्र हित में। अगर आप चाहते हैं घर बैठे आप नोट्स प्राप्त करने के लिए इन नंबरों पर आप व्हाट्सएप कर कर सभी जानकारी ले सकते हैं। ये सभी नोट्स आप घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। ये सभी क्लासेज जनपद जौनपुर से चल रही हैं। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपका कोई व्यक्तिगत सवाल हो तो E-Learning With Durgesh के इंस्टाग्राम पर मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें भी फॉलो कर सकते हैं, मेरे भी इंस्टाग्राम आईडी है दुर्गेश जायसवाल सर, और E-Learning With Durgesh भी फॉलो कर सकते हैं। ये वीडियो Facebook पे देख रहे हैं तो फॉलो करिएगा, लाइक करिएगा, और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब कर देंगे तो हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहेगी और आप भी अपना बेहतर कर पाएंगे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करते हैं आपने वीडियो को शेयर किया होगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखा होगा। एक बार इस नोट्स को मैं फिर से आपके सामने रख दे रहा हूं ताकि कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो है आप उसे स्क्रीनशॉट के तौर पर अपने पास रख सके। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये नोट्स आप सभी के लिए काफी बेहतर है और उम्मीद करते हैं ये नई शिक्षा नीति की जो ये नोट्स है आपकी परीक्षा में सीधे सीधे ढेर सारे सवाल लेकर आएगी। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। जी हाँ, उम्मीद करते हैं आपको ये क्लास पूरी तरह समझ में आ गया होगा और आपको ये क्लासेज पसंद भी होंगी। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। बाय बाय, जय हिंद।